Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग Agniveer Army GD General Duty का सामान्य विज्ञान General Science का Practice Set 1 करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे दूं कि टोटल आपको सामान्य विज्ञान में हम आपको 750 क्वेश्चन देंगे और यही 750 क्वेश्चन में से 15 क्वेश्चन आएंगे। 750 क्वेश्चन से बाहर भी आएंगे क्या? नहीं, एक भी नहीं आएंगे। और सेम इसी तरह जैसे आपका सिलेबस क्या है, सामान्य ज्ञान है, 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 2 नंबर के रहेगा या 30 नंबर के होगा। सामान्य विज्ञान 15 क्वेश्चन, गणित 15 क्वेश्चन और रीजनिंग 15 क्वेश्चन। जो जो 15 क्वेश्चन वाले हैं ना, सब में मैं आपको 750 क्वेश्चन देंगे नहीं, यहाँ Practice Set वीडियो के माध्यम से भी करवाएंगे, क्लास के माध्यम से। ओके, सामान्य विज्ञान में भी और गणित में भी। और ये 5 क्वेश्चन है रीजनिंग में, तो इसमें हम आपको 250 क्वेश्चन देंगे। और मैं आपको गारंटी देता हूँ 50 क्वेश्चन है ना, 50 क्वेश्चन में आप 45 प्लस एकदम एक्यूरेट यहीं से क्वेश्चन आप सही करके आइएगा और सिलेक्शन ले लीजिएगा, गारंटी दे रहा हूँ। ओके, तो चलिए आज जो, और ये देखिए इससे बाहर कुछ हो नहीं, ये 750 क्वेश्चन देंगे, इससे बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। और ये क्वेश्चन ऐसे वैसे नहीं पढ़ाएंगे, पढ़ाने का तरीका पूरा क्लास देख लीजिए, उसके बाद आप फीडबैक दीजिएगा, कमेंट में जरूर बताइएगा कैसा क्लास रहा। तो चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं खुशी खुशी। लेकिन आपको मैं बता दूं जो अपना यूट्यूब चैनल है information plus education is equal to selection. अब बोलिएगा सर ये क्या है, पहले तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूं कोई भी जॉब के रिगार्डिंग सही वे में, क्योंकि इन्फॉर्मेशन सही इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त करना जरूरी है, तब जाके सिलेक्शन लीजिएगा। Okay, plus education, without education without exam qualify किया आप ये सिलेक्शन पा लीजिएगा क्या? नहीं ना। तो इसलिए education plus information equal to selection, यही कॉन्सेप्ट पे अपना Study with Crazy Guru काम कर रहा है। तो आपको हमारे साथ बने रहना है, तो बने रहने के लिए क्या करना है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को बीच भी यहाँ, दोस्तों को भी यहाँ जोड़िए यहाँ पे फ्री में पढ़ाई हो रहा है। ओके, और देखिए यहाँ पे ये 750 क्वेश्चन आपको फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा, कोई इसका चार्ज नहीं लिया जाएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है। क्वेश्चन नंबर आज और पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन रहेगा और 1 से 50 तक टोटल क्वेश्चन रहते हैं, तो 36 से 50 तक अपना क्या General Science को देखने को मिलेगा। तो यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा, एन एच टू के पावर होल टू। आप बोलिएगा सो होल ऊपर रहता है लेकिन सूत्र में क्या नीचे ही लिखा जाता है। ओके, सी ओ, तो ये इसका सही आंसर है, लेकिन इसको हम लोग और थोड़ा विशेष मतलब जानकारी ले लेते हैं, देखते हैं क्या है। यूरिया का रासायनिक सूत्र एन एच टू के पावर होल टू सी ओ, या इसको N H two C O N H two भी लिख सकते हैं। सर ऐसे कैसे लिख दिए सर, इसको इसके बारे में भी बताइए, क्योंकि ऑप्शन में घुमा फिरा के दे देता है और हम जानते हुए क्वेश्चन भी गलत करके आ जाते हैं, तब बहुत बुरा लगता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, देखिए two into one equal to two होगा, one into two equal to two होगा। यहाँ तो आंसर सबका सेम ही आ रहा है, सेम यहाँ पे है। देखिए।
N H two, N H two के होल टू, यानी कि दो इंटू दो को हम लोग दो का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो उसी तरह N H, N H two, N H two है, एन एच टू और एन एच टू दो है, तो यहाँ पे होल टू, आप बोलिएगा सर टू, टू नीचे क्यों? सूत्र है, रासायनिक सूत्र में वो जो होल लिखाता है वो नीचे ही लिखाता है। सर होल है मतलब ऊपर होना चाहिए, ऊपर नहीं नीचे ही होता है। ओके, और इसको हम लोग दो गुने दो इजकल टू दो, दो, दो का स्क्वायर लिख सकते हैं ना, सेम वही किया है, एन एच टू और एन एच टू दो बार है तो यहाँ होल टू कर दिया है दोनों का इंटू सी ओ। ओके, तो ये इसका रासायनिक सूत्र होता है। और विशेष जानकारी ले लीजिए, इसे कार्बा, ए, कार्बा, ए, कार्बामाइड भी कहते हैं, कर, कर, कार्बामाइड भी बोला जाता है। किसको? यूरिया को, कार्बा, कार्बामाइड, कार्बामाइड। ओके, ध्यान रखिएगा। और इसका पीएच मान इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। तो पीएच मान सेवन होता है। उस पीएच मान जब सेवन होता है तो क्या होता है? वो उदासीन होता है। तो इसको हम लोग अर्थात यूरिया क्या है? उदासीन है। देख रहे हैं कैसे क्वेश्चन बनाएगा आपको। तो इस तरह पढ़ना है। सात सौ पचास क्वेश्चन ऐसे नहीं देंगे, सात सौ पचास मतलब कोई भी साइंस का क्वेश्चन दे दीजिए, एग्जाम चाहे जो भी हो, आपको क्वेश्चन जो सॉल्व कीजिएगा ना यहीं से कीजिएगा। तो पीएच मान कितना? सेवन होता है, या उदासीन भी इसको बोलते हैं, या कार्बा, ए, क, ए, कर, कार्बामाइड भी इसको बोला जाता है। किसको? यूरिया को। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। उसके बाद सर अगला क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन क्या है? पानी के टरबाइन का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए ब्रेनॉट भी हो सकता है या बेनोइट भी, इसको बेनोइट फॉर, फोर्नी रोन, ओके इसका नाम है। तो ये साइन, जो वैज्ञानिक है इन्होंने पानी के टरबाइन का आविष्कार किया था। सर कब किया था ये भी पूछ लेता है, ये तो नहीं पूछता है, लेकिन आप लोगों को जानकारी रहना जरूरी है। बेनाइट फर्नीरोन रोन है ने पानी का टरबाइन का आविष्कार अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में किया था। कब? अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में। उसके बाद देखिए एनरिको फर्मी ने उन्नीस सौ बयालीस में प्रथम परमाणु भट्टी बनाई थी। देखिए परमाणु भट्टी ये भी पूछ, पूछ देता है, इंपॉर्टेंट है इसलिए इसमें डाला गया है। जो एनरिको फर्मी है, सबसे पहले ये पूछ देगा कि परमाणु भट्टी का किसने बनाई थी, तो कौन? एनरिको फर्मी ने बनाई थी। उसके बाद देखिए सैंडफोर्ड फ्लेमिंग, ये इन्होंने क्या किया था, ने यूनिवर्सल स्टैंड टाइम यूएसटी का विकसित किया था। याद रखिएगा जो यूएसटी का विकसित किसने किया था पूछ सकता है, तो वो कौन होगा? सैंडफोर्ड फ्लेमिंग। ओके, तो याद रखिएगा इन्होंने यूनिवर्सल स्टैंड टाइम का, टाइम का विकसित किए, किए थे। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, यानी कि क्वेश्चन एक था, यहाँ से कितने क्वेश्चन, तीन तीन बने, एक तो पानी का टरबाइन, उसके बाद परमाणु भट्टी और एक यूएसटी का भी। तो ये तीनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसलिए यहाँ पे रखा गया है, तो ध्यान रखिएगा। और ये पीडीएफ सब हम आपको टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर देंगे, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए रासायनिक सूत्र से एक क्वेश्चन पूछा ही पूछा ही पूछा जाता है। तो आपको क्या करना है, ये इसका भी हम पीडीएफ तो दे देंगे, लेकिन क्या है 5-6 मिनट का एक वीडियो लाएंगे जिसको इसको कैसे सूत्र के अनुसार याद करना है, तो वो स्पेशल वीडियो लाएंगे। अगर इस वीडियो में बताने लगेंगे ना तो वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इस, इस पे एक स्पेशल वीडियो आ जाएगा, टेंशन मत लीजिए, हमारे साथ बने रहिए। बस आपको सारा जो सिलेक्शन देखिए, केवल रिटन एग्जाम नहीं, फिजिकल, मेडिकल, जो भी प्रॉब्लम आएगा सबका सॉल्यूशन अपने पास है, तो बस हमारे साथ बने रहिए। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38, किसी लहर की डैश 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 उस लहर की यात्रा की दिशा की लंबवत प्रति इकाई ऊर्जा इकाई क्षेत्र में ऊर्जा के हस्तांतर हस्तांतरण की दर को कहते हैं। तो देखिए क्या कहना चाहते हैं, किसी लहर के उस ए, किसी लहर की डैश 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 उस लहर की यात्रा की दिशा के लंबवत, दिशा की लंबवत मान लीजिए इस दिशा में जा रहा है, तो इस दिशा के लंबवत प्रति इकाई क्षेत्र में ऊर्जा के हस्तांतरण के दर को कहते हैं। तो क्या कहते हैं इसको हम लोग, मान लीजिए कोई जाता है, कोई नदी है, नदी में वो नाव से जा रहा है, तो आप उसको देख रहे हैं तो क्या बोलिएगा जी, इस तीव्रता से वो जा रहा है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तीव्रता बोलते हैं। इसका आंसर सी हो सकता है। तीव्रता यानी कि स्पीड भी बोल सकते हैं कि इस स्पीड से जा रहा है, तो जो प्रति इकाई क्षेत्र में ऊर्जा होता है उसको हम लोग जो हस्तांतरण हस्तांतरण करता है उसको हम लोग क्या करते हैं, तीव्रता बोलते हैं। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। 38 का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद 39 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, कौन सी कोशिकाएं कोशिकाएं पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधे के बढ़ने में मदद करती है? तो कौन सा कोशिका, इस, इसका आंसर क्या होगा 39 का? तो 39 का आंसर होगा सी। तो सी में क्या है, सी में है मे, मेरिस्टेमेटिक। ओके, मेरिस्टेमेटिक, और इसके बारे में हम लोग विशेष जानकारी लेते हैं। देखिए क्या है, जो इसको हम लोग मे, मे, जो ये आपको दिख रहा है मे, मेरिस्टेमेटिक, इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं सर, इंग्लिश बोलिए, हिंदी में भी वहाँ रहता है ना ऑप्शन, यहाँ ना इंग्लिश में दे दिया है। तो इसको विभज्योतकी कोशिकाएं बोलती है, जो जो कि पौधे के विभिन्न भागों को जन्म देती है तथा पौधे के बढ़ने में मदद करती है। जैसे पौधे छोटा रहता है, छोटा से क्या एक, एक टाइम आता है इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा हो जाता है, इतना बड़ा हो जाता है, इतना बड़ा हो जाता है। तो ये बड़ा क्यों हो, हो जाता है, इसके पीछे कोई कोशिका होता है, कोशिकाएं होती है, तो वो कोशिकाएं का नाम क्या है, विभज्योतिकी कोशिकाएं। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये विभज्योतिकी कोशिकाएं है जो कि इसको पौधे के बढ़ने में मदद करती है। विभज्योतिकी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, ये भी पूछ सकता है कितने प्रकार के हो सक, होते हैं, तो तीन तीन। अब ये भी पूछ सकता है वहां पे अगर एग्जाम टफ करना चाहेगा, तीनों तीन ऑप्शन बताइए जो इसमें से विभज्योतिकीय ऊतक नहीं है, और ये तीनों दे देगा, तीन जो नाम है एक एक्स्ट्रा कोई कोशिका का नाम दे देगा, तो उसका आंसर वो हो जाएगा। लेकिन हम लोगों को जान लेना जरूरी है तीन ऊतक कौन कौन है, तो शीर्षस्थ विभाज्या, पावीय विभाज्या और अंत अंत अंतर्वेशी विभज्या। ओके, तो ये तीनों का नाम आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या है, प्लास्टिक की बोतलें बोतलें एक बहुलक की बनी होती है जिसे पीईटी कहा जाता है। क्या पीईटी कहा जाता है? तो पीईटी का विस्तारित रूप है, तो एबीसीडी में बताइए क्या है इसका, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, पॉलीइथिलीन ते, तेरी प्लेलेट। ओके, तो इसका ये नाम है, जो विस्तारित रूप नाम है ये जो है पॉलीइथिलीन ते, तेरी प्ले, प्लेटलेट। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखते हैं क्या है इसके, इसके बारे में हम लोग थोड़ा जानकारी ले लेते हैं। देखिए रासायनिक सूत्र भी आपसे पूछ लिया जाता है, तो रासायनिक सूत्र क्या होगा इसका, प्लास्टिक की बोतलें पॉलीइथिलीन थेलीप्ले पेथेलेट है जिसका रासायनिक सूत्र है C ten H eight O four और इसका होल एन है। ओके, एन के जगह कुछ भी, एन के जगह वन टू थ्री जो भी हो सकता है, और डिपेंड करता है किस टाइप के पॉलीथीन है। ओके, और उसके बाद बहुलक होती है जिसे पीईटी भी कहते हैं, याद रखिएगा। देख रहे हैं कैसे क्वेश्चन बन रहा है। इसका रासायनिक सूत्र क्या है, C ten H eight O eight O four और इसका होल एन। ओके, तो ध्यान रखिएगा, इसको पीईटी भी कहते हैं। वह इकाई जो बहुलक बनाती है, संकलन जो मोन, मोनोमर होता है, ये मोनोमर आती है। ओके, तो याद रखिएगा इसको मोनोमर भी यानी संकलन, संकलक भी बोलते हैं, संकलन नहीं संकलक भी बोला जाता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है, देखिए forty forty two forty one sorry forty F M F M radio का आविष्कार किसने किया था? तो एफएम रेडियो का जो आविष्कार है, इस 41 का आंसर क्या होगा, इसके रिगार्डिंग हम लोग देखते हैं। एफएम रेडियो का आविष्कार है <coughs> सॉरी एडविन हावर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग ने किया था। कौन? एडविन हावर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग ने किया था। किसका? एफएम रेडियो का। उसके बाद और देख लेते हैं, एडविन वियर्ड वर्डिंग ने लॉन मूवर का आविष्कार किया। लॉन मूवर का आविष्कार किसने किया था? Edwin Beard Warding. Okay, Barding. तो याद रखिएगा ये दोनों क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, लॉन मूवर और एफएम रेडियो। तो एफएम रेडियो का कौन किया था? एडविन हावर्ड और Armstrong. Okay, Edwin Howard Armstrong ने किया था, तो इसका ध्यान रखिएगा। 41 का आंसर क्या हो जाएगा? 41 का आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 42, 42 क्या है? सुपरपोजिशन के सिद्धांत के अनुसार डैश डैश के संदर्भ में मैक्सिमा और मिनिमा के क्षेत्रों का उत्पादन करने के लिए दो, दो क्या है देखिए, दो या दो से अधिक सुसंगत तरंग, तरंगे एक दूसरे के ऊपर रखते, ऊपर रखने सुपरपोजिशन से होता है। मतलब क्या बोल गए आप समझिए, क्वेश्चन समझिए। सुपरपोजिशन सिद्धांत के अनुसार डैश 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 संदर्भ में मैक्सिमा और मिनिमा। मैक्सिमा मतलब देखिए ये हो गया मैक्सिमा हो गया और ये मिनिमा हो गया। ऊपर सबसे मान लीजिए एक्स वाई है तो ये ऊपर सबसे पहले प्लस में जाएगा, ये मैक्सिमम पॉइंट हो गया, और ये सबसे नीचे आएगा, ये मिनिमम पॉइंट हो गया। तो इसी को मैक्सिमा मिनिमा बोलता है कि क्षेत्रों का उत्पादन करने के लिए दो दो या दो या दो से अधिक सुसंगत रंगों के एक दूसरे के ऊपर रखने रख, रखने से होता है। क्या होता है? तो इसका होता है हस्तक्षेप होता है। एक या एक से दो मतलब अधिक आ जाता है तो उसको हस्तक्षेप भी बोला जाता है ना। जैसे साधारण भाषा में ही आप बोलते होंगे हस्तक्षेप कर दिया, यानी कि एक दो आदमी है, एक है एक से अधिक आ गया तो मतलब एक दूसरा आदमी है जो उसमें आके हस्त हस्तक्षेप कर रहा है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर 42 का क्या हो जाएगा? 42 का हो जाएगा आंसर आपका ए हो जाएगा। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए है ना, इसका आंसर ए हो जाएगा, हस्त जो ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट 43, 43 क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा खिलने वाला फूल है। तो दुनिया का, विश्व वर्ल्ड में पूछ रहा है जो वर्ल्ड में सबसे बड़ा खिलने वाला फूल कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर 43 का आंसर आपका सी हो जाएगा। सी के नाम क्या है? तो देखिए रेफ्लेसिया अर्नोलडी। ओके, अर्नोलडी। ओके, तो रेफ्लेसिया अर्नोलडी है जो कि दुनिया के सबसे बड़ा खिलने वाला फूल है और इंडोनेशिया का ये तीन राष्ट्रीय फूल में से एक है। इंडोनेशिया के तीन राष्ट्रीय फूल होते हैं जिसमें से एक ये भी है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर 43 का क्या हो जाएगा? जो दुनिया का सबसे बड़ा खिलने वाला फूल कौन है? आंसर सी हो जाएगा, रिफ्लेसिया अर्नोलडी। ओके, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर सी हो जाएगा। और ये पूछे जाते हैं हर एक एग्जाम में, मतलब रिपीट होते हैं। उसके बाद आप 44 देखते हैं, सीमेंट के जमने को दर को घटाता है। सीमेंट में जमने की दर, जमने बोले तो सीमेंट, देखिए सीमेंट कई प्रकार के होते हैं। एक ऐसा सीमेंट होता है जो क्विक मतलब तुरंत जम जाता है। जैसे देखिए ब्रिज बनता है अगर कहीं पे पानी में, तो ऐसा सीमेंट वहाँ पे यूज किया जाता है जो क्विक मतलब सेकेंड में जम जाता है। लेकिन आप लोग घर बनाते हैं तो देखते होंगे थोड़ा टाइम लेता है सेट होने में। मान लीजिए अच्छा सीमेंट लाते हैं तो आधा घंटा भी ले लेता है, एक घंटा भी ले लेता है, कोई आधा पंद्रह मिनट में भी हो जाता है, डिपेंड करता है। तो इस जो जमने की डर घटाता है वो क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 44 का? 44 का आंसर हो जाएगा जिप्सम। जिप्सम है जो कि सीमेंट में जमने का, जिप्सम ऐसा जो सीमेंट में अगर मात्रा जिप्सम का ज़्यादा हो जाता है तो जमने की दर घ, मतलब इसमें घट जाता है। और वही अगर बढ़ कैसे जाता है सर, ये भी बता दो सर। तो देखिए सीमेंट में अगर एल्युमिनियम का मात्रा अगर ज़्यादा दिया जाएगा ना तो वो क्या अपने आप तुरंत क्विक मतलब क्विक टाइम में ये जम जाता है। और यही किया जाता है जैसे ब्रिज, ब्रिज बनाया जाता है कहाँ पे, पानी में, बीच मान लीजिए बीच में कोई नदी है, नदी के बीच में ब्रिज पानी है, पानी में ब्रिज बनाया जाएगा तो वहाँ पे ऐसा सीमेंट का यूज किया जाता है, मतलब ऐसा सीमेंट का यूज किया जाता है कि वो क्विक मतलब 10 से 5 सेकेंड में वो जम जाए। तो उसमें क्या होता है, उस सीमेंट में एल्युमिनियम का जो एल्युमिन एलु, एलुमिना, एलुमिना, एल्युमिनियम नहीं बोले, एलुमिना का जो मात्रा है वो ज्यादा रहता है। देखिए यहाँ पे बोला भी गया है सीमेंट का को पोर्ट, पोर्टलैंड सीमेंट भी, भी कहते हैं। इसकी खोज 1824 में जोसेफ एस्पडिन ने की थी। किसने की थी? देखिए खोज से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये आर्मी अग्निवीर वगैरह में, तो इसलिए आपको क्या करना है, खोज पे स्पेशल मतलब अपना वीडियो भी आएगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। लेकिन अभी जो बताते जाना है 750 क्वेश्चन दिए हैं, तो ये क्वेश्चन ऐसा ऐसे वैसे नहीं ना है, ये क्वेश्चन आपको एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन को कनेक्ट कर देगा। ओके, उसके बाद देखिए सीमेंट में एलुमिना अधिक होने पर यह जल्दी जमता है। एलुमिना का मात्रा जब अधिक रहता है ना तो ये जल्दी जमता है। जल्दी ये कहाँ पे बनाया जाता है, ब्रिज वगैरह रहता है नदी में, इस, इस टाइप के सीमेंट का यूज किया जाता है। जिप्सम सीमेंट, जिप्सम है जो कि सीमेंट में जमने की दर को घटाता है। और चूने की मात्रा अगर देखिए, चूना क्या है, चूना, जिप्सम, एलुमिना और बहुत सारा छोटा-छोटा फैक्टर है जो यूज करके सीमेंट बनाया जाता है। सीमेंट ऐसे नहीं ना जो बन के आता है, उसको बनाया जाता है। ये, ये जो जैसे कच्चा पदार्थ है, कच्चा पदार्थ में आपका आ गया जिप्सम हो गया, एलुमिना हो गया, चू, ए, ए, चूने हो, चूने हो गया, ये सब यूज करके सीमेंट बनाया जाता है। अगर चूना अधिकता दे दिया जाए ना तो कोई कोई देखते होंगे कि दरारें पड़ जाती है। दरारें क्यों? वो खराब सीमेंट का क्वालिटी रहता है, उसमें चूना का मात्रा अधिक रहता है। चूना का मात्रा क्यों अधिक रहता है? क्योंकि इसका जो प्राइस है वो कम रहता है, तो वो इस्तेमाल कर देते हैं लोग बनाने में, तो इस यही कारण है। ओके, तो ध्यान रखिएगा जिप्सम की मात्रा देने पर ये जो है जमने की दर घट जाता है, और एलुमिना देने पर क्या होता है, इसका जमने की दर बढ़ जाता है, और चूना देने पे दरार आ जाता है। 45 देखते हैं, जो जीव प्रकाश का प्रयोग कर भोजन तैयार करते हैं उन्हें डैश डैश के रूप में जाना जाता है। तो किस रूप में जाना जाता है? तो उनको हम लोग स्वपोषी के रूप में जानते हैं। ओके, जो जीव खुद से, मान लीजिए कि हम लोग तो खुद से खाना बनाते हैं, लेकिन हम लोग भी दूसरे पर डिपेंड है, क्योंकि अनाज कहीं और से, जो गेहूं हो गया, चावल हो गया, वो तो हमें पौधा देता है, लेकिन जो पौधा है वो खुद से भोजन प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा भोजन बनाता है ना, तो वो स्वपोषी करा, कहलाता है। और उसी में कोई ऐसे पौधे रहते हैं जो स्वपोषी पौधे पे अपना जीवन निर्वा-, निर्वहन करते हैं, तो उसको हम लोग परपोषी कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, फोर्टी, ए, फोर्टी फाइव का आंसर ए हो जाएगा। चलिए फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स देखते हैं। फोर्टी सिक्स में क्या है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो ध-, छिली हुई सब्जियों धोने से विटामिन सी निकल जाता है। इसलिए ना बोला जाता है कि सब्जी को ज़्यादा बार नहीं धोना चाहिए, और धोना भी चाहिए तो एक बार शुरुआत में धो, धो, धो लिए, बात खत्म कीजिए, कि बार बार धोइएगा तो उसमें से जितना बार धोइएगा विटामिन सी निकलते चला जाएगा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, इसका आंसर सी, ए, बी हो जाएगा। जो और ए, देखिए विटामिन को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं, याद रखिएगा। और ये सि-, सिट्रस फलों में पाया जाए, सिट्रस फलों में पाया जाता है, तो याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए अब क्या है, अब है मूल रोम कहाँ से निकलते हैं? तो सबसे पहले देखिए मूल रोम होता है जड़ में रहता है और इसका जो व्यास होता है 15 से 17 माइक्रोमीटर में रहता है, व्यास रहता है, और लंबाई 80 से 70 से 80 माइक्रोमीटर, मीटर मत बोलिएगा माइक्रोमीटर। जैसे मूल रोम जड़ में नहीं देखते ऐसे ऐसे छोटा छोटा ऐसे रोम की तरह रहता है रोम, उसी को मूल रोम कहता है। इस, इसका क्या काम है? जल और खनिज अवशोषण कर, जल ए, मतलब जल और खनिज को अवशोषण कर, जल या मूल, मूल मतलब अवशोषण करने में, जो जैसे जड़ का क्या काम है, जल और खनिज को अवशोषण करना, तो इसी में ये महत्वपूर्ण है, मूल रोम है जो महत्वपूर्ण भूमिका अवशोषण करने में अपना योगदान देती है। ओके, तो कहाँ से निकलते हैं? तो ये बाह्य त्वचा, जो जड़ रहता है, रूट्स रहता है, उसके बाह्य त्वचा से निकलता है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। और ये कहाँ पे, जड़ में पाया जाता है। और ये इस, इसका जो याद रखिएगा 15 से 17 व्यास रहता है, कितना, 15 से 17 माइक्रोमीटर। ओके, और लंबाई 70 से 80, और इसकी वृद्धि, और ये एक, एक कोशिकीय संरचना होता है। ये जो मूल रोम है वो एक कोशिकीय संरचना होता है, पूछ ले, लिया जाता है, इसलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, जो मूल रोम ए, ए, किस टाइप के कोशिकीय संरचना होता है, तो एक कोशिकीय संरचना होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 48, 48, निम्नलिखित में से कि, ए, किसमें सहसंयोजक एवं आयनिक बंध दोनों होते हैं? तो किसमें होते हैं? इसका आंसर ए हो जाएगा, C C L four, C C L four में सह, सहसंयोजक एवं आयनिक बंध दोनों होते हैं। उसके बाद देखिए 49, ताप, ताप बढ़ने पर सभी पदार्थ की विलेयता क्या होती है? इसका आंसर सी होती है, घट जाती है। ये देखिए जैसे जैसे टेम्परेचर आप इंक्रीज कीजिएगा ना, वैसे वैसे उसका जो विलेयता है, जो सोलुबिलिटी है, वो घटते जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा। और हर एक पदार्थ में नहीं, कोई कोई ऐसा पदार्थ होता है जिसमें बढ़ता भी, लेकिन वो ऑप्शनल होता है, कोई कोई ऐसा है, लेकिन अधिकतर है जिसमें कि ताप अगर बढ़ाइएगा तो उसकी विलेयता क्या होती है कि सोलुबिलिटी उसमें घटती जाती है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। और उसके बाद नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी क्या बोला है, ट्रांस, ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर में अर्धचालक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? ट्रांजिस्टर में अर्धचालक सेमीकंडक्टर जिसको बोलते हैं, किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर देखिए, इसका आंसर आपका सी हो जाएगा। ट्रांजिस्टर में जो सेमी, सेमीकंडक्टर अर्धचालक के रूप में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। सिलिकॉन, अच्छा चा, चालक किसे कहते हैं? जिसमें विद्युत धारा का जो चालन है एकदम सही प्रॉपर तरीका में हो। अर्धचालक किसे कहते हैं? सेमीकंडक्टर किसे बोलते हैं? सेमीकंडक्टर उसे बोलते हैं जिसमें पार्शियली हो, यानी कि सही से ना हो, पार्शियली यानी कि जा, जा भी रहा है, नहीं भी जा रहा है, जा भी रहा है, नहीं भी जा रहा है, तो इस तरह को हम लोग सेमीकंडक्टर बोलते हैं।
अचालक, अचालक चालक, अर्धचालक और अचालक, जिसमें एक स्थान से यहाँ से यहाँ तक, जैसे प्लास्टिक का कोई मतलब बोतल है तो इसमें क्या है, करंट यहाँ से यहाँ तक नहीं जाएगा, और करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में बहता है। सब बताएंगे, टेंशन, सारा 750 क्वेश्चन है, 750 क्वेश्चन यो मतलब बताए ना कि 15 क्वेश्चन यहीं से, हमारे साथ बने रहिए बस। तो समझ गए, करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के विपरीत, अगर इलेक्ट्रॉन मान लीजिए इस दिशा में इसका प्रभाव होता है तो करंट का प्रभाव इस दिशा में होगा, विपरीत दिशा में होता है। ओके, इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस निगेटिव चार्ज रहता है, ध्यान रखिएगा ये सब चीज़। तो जो सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है, ट्रांजिस्टर में अर्धचालक सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए आप अपना जो 15 क्वेश्चन का सीरीज था यहीं समाप्त होता है। लेकिन आप लोगों को अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो वो कमेंट में पूछ सकते हैं, और नहीं तो अपने अपना नंबर तो सबके पास है, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप कीजिएगा ओनली, ओनली। ओके, और इसी तरह मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसे क्वेश्चन अभी आया है ना, इसी तरह आपको जैसे देखिए सामान्य ज्ञान का भी सीरीज चल रहा है, सामान्य विज्ञान का भी अभी चल रहा है, गणित का भी और रीजनिंग का भी, चारों सब्जेक्ट का रोज क्लास आएगा, रोज रोज मतलब रोज, एक दिन भी आपको बीच नहीं होगा, दो दो सात सौ पचास क्वेश्चन देना है ना, पीडीएफ भी इसको आपको दे दिया जाएगा। तो चलिए कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।